दोस्तों, देश डेवलपमेंट के रास्ते पर है, लेकिन जहां डेवलपमेंट होता है वहां पर कुछ नुकसान भी होता है। इसी वीडियो में बात करेंगे कि khurja super thermal power plant क्या फ़ायदा दे रहा है भारत को और क्या नुकसान दे रहा है। दोस्तों, मैं हूं अंशु कुमार और आप देख रहे हैं movie mentor. Khurja super thermal power plant जो था वो 2010 में प्रस्तावित हो गया था। 2018 में इसको क्लीन चिट मिल गई है। इसके बाद में इस सुपर थर्मल पावर प्लांट में 1320 मेगावाट आपके लिए बिजली बनाई जाएगी। इसका एक प्रोजेक्ट 2022 तक कंप्लीट हो जाएगा, जिसमें 660 मेगावाट एनर्जी बनाई जाएगी और उसके बाद में 2022 से लेकर 2025 तक दूसरा प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा, जिसमें 660 मेगावाट एनर्जी बनाई जाएगी। दोस्तों, इस जो सुपर थर्मल पावर प्लांट है इसको एक कंपनी बना रही है जिसका नाम है Tehri hydro development corporation limited. इसने उत्तराखंड में भी काफ़ी अच्छा काम किया है और इसी को ये प्रोजेक्ट मिला है कि यहाँ पर भी khurja super thermal power plant आप ही बनाएंगे। दोस्तों, 75% जो हिस्सा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का है और 25% जो हिस्सा है वो आपके उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का है। यानी कि इन्वेस्टमेंट 75% सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है और 25% जो इन्वेस्टमेंट है वो यूपी की गवर्नमेंट कर रही है। लेकिन अगर हम बात करें कि बिजली जो 60% है वो यूपी को मिलेगी और जो 40% बिजली बचती है वो उत्तराखंड, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश और दिल्ली को भी मिलेगी। खुर्जा सुपर थर्मल पावर प्लांट बनाने में बारह हज़ार छः सौ छिहत्तर करोड़ रुपए खर्च होंगे और इस प्लांट को बनाने में ग्यारह हज़ार नवासी करोड़ रुपए खर्च होंगे। वहीं इस प्लांट को चलाने के लिए कोयले की खान भी बनानी पड़ेगी और उस खान को निर्माण करने के लिए पंद्रह सौ सतासी करोड़ रुपए खर्च होंगे। दोस्तों, आपको बता दें, खुर्जा जो ताप संयंत्र पड़ता है ये बुलंदशहर में पड़ता है। वहीं इससे पहले बुलंदशहर में नरोरा के अंदर एक परमाणु संयंत्र भी काम कर रहा है जो उन्नीस सौ बानवे में बनाया गया था और वो लगातार बिजली पैदा कर रहा है। दोस्तों, khurja super thermal power plant जो है लगातार कोयले से काम करता रहेगा और ये यूपी, उत्तराखंड, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली को इसी से बिजली देगा। लेकिन उत्तर प्रदेश में कोयले की खान नहीं है। अब कोयला कहाँ से आएगा? वो आएगा मध्य प्रदेश से। दामोदर घाटी के पास जो झारखंड वाला क्षेत्र है मध्य प्रदेश से लगता हुआ, वहीं पड़ता है सिंगरौली। यानी कि सिंगरौली की जो खान है वहाँ पर कोयले की खुदाई होगी और कोयला पहुँचाया जाएगा आपके खुर्जा में। और खुर्जा का जो सुपर थर्मल पावर प्लांट है वो सिंगरौली के कोयले से चलेगा। दोस्तों, अगर हम बात करें कि सिंगरौली और जो खुर्जा है इसके बीच की दूरी कितनी पड़ती है, तो तकरीबन 900 किलोमीटर ये दूर पड़ता है सिंगरौली से। दोस्तों, आपको बता दें, कोयला जो इसमें कैसे काम करेगा, तो यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि जो khurja super thermal power plant है, ये इसमें जो एक शब्द आता है सुपर, यानी कि सुपर का जो मतलब यहाँ पर बनता है वो इस तरीके से हम आपको बताएंगे कि जितने भी आज के टाइम में जो थर्मल पावर प्लांट है वो बन रहे हैं आधुनिक टेक्नोलॉजी पे, यानी कि क्रिटिकल टेक्नोलॉजी पे, इसमें ऐसा दाब और ऐसा ताप दिया जाता है कोयले को जिससे वो सीधा सीधा भाप में बन जाए और भाप में बनने के बाद में वो टरबाइन घुमाए और टरबाइन घूमने के बाद में वो बिजली पैदा करे। दोस्तों, यहाँ पर कुछ इसके ड्रॉबैक भी हैं, इसके कुछ नुकसान भी होंगे। हम बिजली तो यहाँ से ले रहे हैं लेकिन इसके क्या-क्या नुकसान हैं वो भी बात करते हैं इसी वीडियो में। दोस्तों, आपने सुना ही था कि कुछ समय पहले दिल्ली के अंदर काफ़ी पोल्यूशन बढ़ गया था और इस उस पोल्यूशन का कारण था कि कुछ जो वाहन है वो भी उस पोल्यूशन को बढ़ाते हैं। लेकिन जो सबसे बड़ा मेन मुद्दा था वो था बदरपुर के पास एक थर्मल पावर प्लांट काम कर रहा है जो लगातार प्रदूषित कर रहा है दिल्ली को। जब भी प्रदूषण दिल्ली में बढ़ जाता है तो उसको बंद कर दिया जाता है। इसी तरीके से जो khurja super thermal power plant है ये भी नुकसान करेगा, यानी कि पोल्यूशन बढ़ाएगा और यहाँ से दिल्ली काफ़ी पास पड़ता है तो दिल्ली को भी काफ़ी नुकसान होने वाला है इसी सुपर थर्मल पावर प्लांट से। लेकिन हमें बिजली चाहिए तो बिजली पैदा करने के लिए ये प्लांट लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वहीं अगर डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट माने तो दिल्ली जो है छठे नंबर पर है पोल्यूशन में, वहीं कानपुर पहले नंबर पर है, यानी कि कुछ समय बाद जो बुलंदशहर है वो भी पहले नंबर पर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दो ऐसे ही संयंत्र हो जाएंगे जो लगातार मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। पहले तो परमाणु संयंत्र और दूसरा अब ये कोयले का संयंत्र बन गया है यहाँ पर। दोस्तों, वहीं आपको बता दें जो सिंगरौली में यानी कि मध्य प्रदेश में कोयला खान बनाया जाएगा उसमें लगभग 9 लाख पेड़ गिराए जाएंगे, यानी कि वहाँ से जो 3500 एकड़ ज़मीन है उसके ऊपर जितने भी पेड़ हैं वो सारे गिरा दिए जाएंगे। वहाँ से भी पर्यावरण को प्रॉब्लम होगी और ये जो हमारे आसपास जितने भी पेड़ थे वो धीरे-धीरे ख़त्म होते जाएंगे। अगर हम एक्सपर्ट की माने तो जो हमारी जो गवर्नमेंट है, चाहे वर्तमान है चाहे वो पुरानी गवर्नमेंट है, वो अभी भी भारत को इस तरीके की तरक्की नहीं दे पा रहे हैं। अगर उनके जो प्रोजेक्ट्स थे, जैसे कि भारत सरकार ने कुछ बोला था कि अक्षय ऊर्जा जिसमें हम 100 गीगावाट एनर्जी बनाएंगे और जो सौर ऊर्जा है जिसमें 175 गीगावाट एनर्जी हम 2022 तक बनाकर आपको देंगे, यानी कि भारत की सर, भारत की जनता को देंगे, वो अभी तक कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पर कुछ जीएसटी की प्रॉब्लम की वजह से 2018 में सोलर एनर्जी के जितने पावर प्लांट लगाने थे वो नहीं लग पाए, जिसकी वजह से डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है। दोस्तों, इस तरीके के थर्मल पावर प्लांट से फ़ायदा तो है ही, लेकिन नुकसान भी बहुत ज़्यादा है। और अभी देखना ये है कि कितना समय और लगेगा सोलर पावर प्लांट को बढ़ाने के लिए, सोलर ऊर्जा को बढ़ाने के लिए, जिससे बिजली बनाई जाए प्राकृतिक सूरज की किरणों से। दोस्तों, यहाँ तक कि जो सुपर थर्मल पावर प्लांट है यहाँ पर काफ़ी लोगों को रोज़गार मिलेगा, लेकिन रोज़गार के साथ साथ काफ़ी बीमारियाँ भी मिलेगी। लेकिन ये तो सभी देशों की बात है, जहाँ पर तरक्की है वहाँ पर नुकसान भी है। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you.